एक लड़की जिसने मात्र एक साल की उम्र में अपना हाथ खो दिया, उसने नेशनल paraathleticschampioship में बिहार का नाम ऐसा रोशन किया कि पूरा बिहार वाहवाही कर रहा है। पैरा नेशनल Athletics Championship में जाने के बाद उसने बिहार के लिए एक स्वर्ण और दो रजत पद-, पदक जीतकर इतिहास रच दिया। उस लड़की की कहानी को जब हम आप तक पहुंचाएंगे तो आप उस कहानी को सुनकर के दुखी भी होंगे और आपको उस लड़की पे गर्व भी होगा। अब उस लड़की की पूरी कहानी क्या है, कौन है वो लड़की और किस किस खेल में उसने पदक जीते हैं, इन सब चीजों के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप Janta Junction देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। पटना के बख्तियारपुर की रहने वाली वो लड़की जिसका नाम गोल्डी है, गोल्डी मात्र एक साल की उम्र की जब थी तो उसने अपना एक रेल हादसा में अपना एक हाथ खो दिया। दरअसल हुआ ये था कि गोल्डी अपने माँ के साथ एक ट्रेन से सफर कर रही थी और, और ट्रेन से उतरते समय गोल्डी अपनी माँ के गोद में थी। जब ट्रेन से उसकी माँ ट्रेन उतर रही थी तभी उनकी साड़ी जो है ट्रेन के किसी हिस्से में फंस जाती है और उसके बाद एक भीषण हादसा होता है। हादसा ऐसा कि गोल्डी की माँ की मौत जो है मौके पर ही हो जाती है और गोल्डी अपना एक हाथ उस रेल हादसे में खो देती है। उसके बाद शायद किसी ने सोचा नहीं था कि गोल्डी कुछ ऐसा कर जाएगी जिसके कारण बिहार के लोगों को उस लड़की पर गर्व होगा और ये हो सकता है कि एक दिन देश को उस पर गर्व हो। गोल्डी की मालिया हालत बहुत ही खराब थी। उसके पिता किसान थे और उनके पास बहुत अधिक धन नहीं था। इस कारण से वो अपने लालन पालन के लिए गोल्डी जो है अपने नाना घर में रहती थी, ननिहाल में रहती थी और वहीं वो विद्यालय जाती थी। जब वो विद्यालय जाती थी तो खेलों में के आयोजन में हिस्सा लेती थी और वहीं गोल्डी की मुलाकात होती है उनके कोच से जिनका नाम कुंदन कुमार पांडे था। कुंदन कुमार पांडे देखते हैं कि गोल्डी बहुत अच्छा खेल रही है और इस कारण से कुंदन कुमार पांडे जो हैं उस लड़की को ट्रेनिंग देना शुरू करते हैं और उस ट्रेनिंग के कारण गोल्डी आज नेशनल paraathleticschampioship में पहुंची है और न सिर्फ पहुंची है बल्कि वहां जाकर के बिहार का झंडा गाड़ दिया है। तेरहवें जूनियर और सब junior national paraathleticschampioship का आयोजन जो है बेंगलोर में हुआ है, हो रहा है और बेंगलुरु में गोल्डी जाती है और गोल्डी जाकर के तीन-तीन खेलों में हिस्सा लेती है और उसके बाद एक में स्वर्ण पदक और दो में रजत पदक जीत कर आती है। गोल्डी जिन तीन खेलों में हिस्सा लेती है उनमें से पहला है डिस्कस थ्रो। डिस्कस थ्रो में गोल्डी जो है स्वर्ण पदक जीतती है और उसके बाद अगला खेल जो है शॉट पुट का था। शॉट पुट में गोल्डी रजत पदक जीतती है और उसके बाद तीसरा आता है जैवलिन थ्रो का। जैवलिन थ्रो में भी गोल्डी जो है अपना, अ, रजत पदक जीतती है और उसके बाद अपने प्रतिभा के दम पर दुनिया को लोहा मनवा देती है। बेंगलुरु में जाकर के बिहार की ये लड़की जिसका एक हाथ नहीं है उसने न सिर्फ बिहार का झंडा बुलंद किया बल्कि बिहार के लोगों को गर्व करने का अवसर दिया है।
Goldi की कहानी सुन करके आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे, आपका समय चाहे कितना भी खराब हो जाए, लेकिन आप अपने मेहनत और काबिलियत के दम पर कुछ भी कर सकते हैं। और इस बात का जीता जागता नमूना जो है Goldi के रूप में हमारे सामने है। Goldi यहीं नहीं रुकने वाली है। Goldi का सपना है कि वो जाकर के देश के लिए पदक जीते और ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीते। अब आप समझिए कि वो Goldi जो अपना एक हाथ खो चुकी है, उसने बेंगलुरु में जाकर के बिहार का नाम रोशन कर दिया है, बिहार के नाम का झंडा बुलंद कर दिया है और वो जाकर के आने वाले भविष्य में देश के लिए पदक जीतना चाहती है। और इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, Goldi को लेकर के आप क्या सोचते हैं और आपको कितना गर्व है इस लड़की पर, अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।